So hey guys, welcome to my YouTube channel. Guys आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपको बारंबारता कैसे निकालना है, ठीक है। टोटल तीन बारंबारता की बात करेंगे, ठीक है। तीन विधि से हमको निकालना है और वो जो तीनों क्वेश्चन लिया मैंने काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये बारंबारता के तीनों क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में हर साल पूछे जाते हैं। आप कोई भी बोर्ड एग्जाम की पेपर उठाकर देख लो, ठीक है, हर बार ये क्वेश्चन पूछे गए। तीन जो इसमें इंपॉर्टेंट बारंबारता को लिया हूं मैंने काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और बोर्ड एग्जाम में हर बार आया हुआ है। हम इसको बिल्कुल डिटेल्स में समझेंगे और बिल्कुल आसान भाषा में समझेंगे, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे क्वेश्चन ये दे रखा है कि बारंबारता बंटन से समांतर माध्य ज्ञात कीजिए, ठीक है। हमें समांतर माध्य ज्ञात करना है और समांतर माध्य ज्ञात करना बिल्कुल सरल है, ठीक है। सबसे पहले सब इस ये बॉक्स आपको बोर्ड एग्जाम में दे देगा कि वर्ग अंतराल देगा जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास, ठीक। यहाँ पे कुछ भी संख्या हो सकता है और बारंबारता छः आठ दस सात नौ दिया है, ठीक है। इसे हमें सॉल्व करना है समांतर माध्य निकालने के लिए। किसके लिए? समांतर माध्य निकालने के लिए। तो इसके लिए हमें क्या करना है, एक नीचे बॉक्स इसी तरह से बनाना है जहाँ पे वर्ग अंतराल यहाँ पे डालना है, जो वर्ग अंतराल इसमें दिया है, और यहाँ पे वर्ग मध्यमान डालना है, ये हमें निकालना है। इसके बाद बारंबारता है जो कि दे रखा है, ठीक है, बारंबारता दे रखा है। अब इसके बाद हमको यहाँ पे एफ इंटू एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। देखो सब कुछ कैसे फाइंड करना है, सबसे पहले तो आपको वर्ग अंतराल में जो जो चीजें दिया है उसको लिख देना है, ठीक है। जैसे दे रखा है जीरो से दस, यहाँ पे जीरो से दस, दस से बीस, तो गाइस यहाँ पे ऊपर जो जो चीजें दिया था हमने लिख लिया, ठीक है। वर्ग अंतराल दिया था जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास, ठीक है, इतना तक दिया है। इसके बाद बारंबारता दिया है छः आठ दस सात नौ, तो यहाँ पे हमने बारंबारता छः आठ दस सात नौ लिख लिया, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, वर्ग का मध्यमान निकालना है, एक्स की वैल्यू। तो इसको वर्ग का मध्यमान कैसे निकाला जाता है, आपको यहाँ पे जो भी संख्या दिख रही है, ठीक है, इन संख्याओं को जोड़ने के बाद दो से भाग दे दोगे तो आपका मध्यमान x की वैल्यू निकल जाएगी, ठीक है। जैसे यहाँ पे है जीरो से दस, तो जीरो से दस को ऐड कैसे करना है, आपको जीरो प्लस टेन, ठीक है, बट्टे के दो। अब देखो इसको ऐड आप करोगे तो ये हो जाएगा दस, दस बट्टे के दो बराबर इसकी जो मध्यमान वैल्यू आ जाएगी वो फाइव आ जाएगी, ठीक है। यानी कि इन संख्याओं को जोड़ने के बाद जितनी भी जितने संख्या को हम जोड़े दो संख्या तो दो से क्या कर देंगे, भाग दे देंगे, ठीक है। ये आपके समझने के लिए है। तो इसका मध्यमान कितना आ जाएगा, पांच। तो यहाँ पे हमें मध्यमान लिख देना है पांच, ठीक है। इसके बाद इन दोनों संख्याओं को जोड़ना है, तो यहाँ पे हम दस प्लस बीस को जोड़कर दो से क्या कर देंगे, भाग दे देंगे दो संख्या। तो इसके बाद इन दोनों को जोड़ोगे आप तो क्या आ जाएगा तीस, तीस में दो का भाग दोगे आ जाएगा आपका पंद्रह, ठीक है। तो इसी तरह से ये क्या हो जाएगा आपका पंद्रह। इसके बाद यहाँ पे भी है तीस बीस पचास, पचास में दो का भाग दोगे आ जाएगा आपका पच्चीस।
इसके बाद यहाँ पे तीस चालीस है, ठीक है, चालीस तीस को जोड़ोगे तो सत्तर आ जाएगा, सत्तर में दो का भाग दोगे तो आपका आ जाएगा पैंतीस, ठीक है, यहाँ पे पैंतीस लिख देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे पचास और चालीस को जोड़ोगे नब्बे, नब्बे में दो से भाग दोगे आप तो पैंतालीस आ जाएगा। ये चीजें हमने निकाल लिया, ठीक है। अब निकालने के बाद हमें क्या करना है, एफ इंटू एक्स यहाँ पे आपको दिख रहा है, यानी कि एफ की वैल्यू ए है, एक्स की वैल्यू ये है। अब इन दोनों में क्या करना है, हमें मल्टीप्लाई कर देना है। क्या कर देना है, मल्टीप्लाई यानी गुणा कर देना है। तो यहाँ पाँच का छः में करोगे तो ये आ जाएगा आपका तीस, ठीक है, छः पंचे तीस, और यहाँ के पंद्रह आठ एक सौ बीस, तो इसका मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो एक सौ बीस आ जाएगा। अब इसके बाद पच्चीस दहा में दो सौ पचास, तो ये आपका हो जाएगा दो सौ पचास। अब यहाँ पे ये चीजें होगी, ठीक है, पच्चीस दहा में दो सौ पचास थोड़ा सा ऊपर लिखा गया है। अब सात का हम पैंतीस में पढ़ेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे सात पच्चीस पैंतीस के पाँच लिख देते हैं, फिर सात त्रि के इक्कीस, इक्कीस और तीन आपका चौबीस हो जाएगा, यानी दो सौ पैंतालीस। और यहाँ पे हो जाएगा आपका नौ पच्चीस पैंतालीस के पाँच, हाथ में लगा चार, नौ चौके छत्तीस, छत्तीस चार चालीस, चार सौ पाँच, ठीक है। ये हमने इसका मल्टीप्लाई कर दिया, किसका, एफ और एक्स की वैल्यू निकाल लिया। अब हमें क्या करना है, इनको, इन सभी को हमें सिग्मा एफ और सिग्मा एफ एक्स की वैल्यू निकालना है, ठीक है। तो इनको क्या करना है, इसको जोड़ देना है, जोड़ेंगे तो किसकी वैल्यू निकल जाएगी, सिग्मा एफ की, ठीक है। बारंबारता को एफ से दिखाते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हमें किसकी वैल्यू निकलेगी, ये सिग्मा एफ की वैल्यू निकल जाएगी। अब इन सभी को जोड़ना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे नौ और छः को जोड़ेंगे तो पंद्रह, पंद्रह और दस जोड़ेंगे तो पच्चीस, पच्चीस में दस आठ जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा तैंतीस, और तैंतीस में सात जोड़ोगे तो आपका हो जाएगा टोटल चालीस, ठीक है। एफ की सिग्मा एफ की वैल्यू कितना आ गई, चालीस। और देखो अब यहाँ पे हमें जोड़ना कैसे है, इसको जोड़ दो, ठीक है, जीरो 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 और पाँच पाँच दस, दस के जीरो आ गया, हाथ में आपका लग गया एक हासिल, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे जोड़ दो आप, ये चार है, पाँच चार नौ, नौ दो ग्यारह, ग्यारह और आपका तीन चौदह, चौदह एक पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये आ जाएगा, हासिल एक था पंद्रह। अब इसके बाद इसको जोड़ दो, चार दो छः, छः दो आठ, आठ एक नौ, हासिल एक दस, यानी ये आपका आ गया एक हजार पचास, ठीक है। तो हमें यहाँ पे सिग्मा एफ की वैल्यू कितना निकल गया, चालीस, और सिग्मा एफ एक्स की वैल्यू कितना निकल गया, ये किसकी वैल्यू है, ये आपकी सिग्मा एफ एक्स की वैल्यू है। सिग्मा एफ एक्स की वैल्यू कितना आपका आ गया, एक हजार पचास, ठीक है। अब ये चीजें हमें निकाल पता हो गया। समांतर माध्य का सूत्र क्या होता है आपका, समांतर माध्य माध्य बराबर ये आपका सूत्र हो जाएगा समांतर माध्य बराबर सिग्मा सिग्मा देखो यहाँ पे सिग्मा एफ एक्स होगा, ठीक है, sigma F x upon sigma F, ये आपकी सूत्र हो जाएगा। और एफ एक्स की वैल्यू हम जानते हैं कितना, एक हजार पचास, एक हजार पचास, और सिग्मा एफ की वैल्यू कितना है चालीस, यहाँ पे हमें चालीस रख देना है, एक जीरो से एक जीरो कट गया। अब चार का इसमें भाग देंगे तो ये हो जाएगा चार दूना के आठ, दो बचा तो चार पंचे बीस, चार छह के चौबीस, चार छह के एक बचा, फिर चार दूना के आठ, फिर चार दूना के आठ, फिर दो, चार दूना के आठ हो गया, दो बचा, चार पंचे बीस, यानी ये टोटल आपका आ जाएगा जो आंसर इसका समांतर माध्य बराबर वो आ जाएगा आपका छब्बीस दशमलव दो पाँच, ठीक है, छब्बीस दशमलव दो पाँच आपका फाइनली आंसर आ जाएगा। तो ऐसे आपको जब भी बारंबारता बंटन से समांतर माध्य ज्ञात करने के लिए बोले इसी तरह से आपको निकालना है, ठीक है, बिल्कुल टोटल इस तरह से निकालोगे पांच नंबर आपके बोर्ड एग्जाम में पक्का हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख ले, नेक्स्ट एंड दूसरा क्वेश्चन है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछा गया है, आप इसको सॉल्व कर देते हो तो पांच नंबर बोर्ड एग्जाम में पक्का, और बहुत आसान है, ठीक है। आपको यार एक एक नंबर का महत्व होता है, एक दो नंबर ये मत सोचो कि आप इसको मैं ना पढ़ूं, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे पढ़ो, अब बिल्कुल आसान है, आप करके आओगे इसको, ठीक है। यदि निम्न सारणी में विद्यार्थियों के प्राप्तांकों का समांतर माध्य पच्चीस है, ये चीजें समांतर माध्य में दे दिया, कितना है पच्चीस है, ठीक है, अंक है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए। इसमें देखो एक जगह ए है, इसी का मान हमें क्या करना है, ज्ञात करना है। प्राप्तांक दे रखा है जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास, ठीक है। तो अब इसको देखो कैसे ज्ञात करोगे, बिल्कुल सेम प्रोसेस करना है, सेम प्रोसेस करना है, केवल यहाँ पे ए दे दिया, ठीक है, जो क्वेश्चन पहले किए उसी तरह केवल यहाँ पे ए की वैल्यू हमें निकालना है और यहाँ पे समांतर माध्य जो हम निकाले तो वो दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे भी मध्यमान निकालने के लिए वही प्रोसेस का यूज करेंगे, ठीक है। किस प्रोसेस का, इन दोनों को हम जोड़ेंगे, ठीक है, इन दोनों को जोड़ देंगे, जीरो प्लस दस और कितनी संख्या है, दो संख्या है, तो इन दोनों दो का क्या कर देंगे, भाग दे देंगे, तो हो जाएगा दस बट्टे के दो बराबर आपका आ जाएगा पाँच, ठीक है। तो इससे हमारा क्या निकल जाएगा, मध्यमान एक्स निकल जाता है, ठीक है। इसी तरह से ये क्वेश्चन है, इसको भी क्या करना है, दस और बीस है, ठीक है, तो बीस प्लस दस बटे के दो बराबर ये हो जाएगा तीस बटे के दो, ये हो जाएगा आपका पंद्रह, ठीक है। इसी तरह से आपको मध्यमान निकालना है, तो यहाँ पे आपका मध्यमान निकाले इसका तो पाँच आ गया, और बीस दस दस को जोड़े तो तीस, तीस में दो का भाग देंगे तो पंद्रह, और यहाँ पे तीस बीस पचास में दो का भाग देंगे तो पच्चीस, और यहाँ पे है तीस और चालीस में भाग देंगे तो आपका हो जाएगा ये सत्तर, सत्तर में दो का भाग देंगे तो हो जाएगा आपका पैंतीस, और यहाँ पे यहाँ पे आपका नब्बे, नब्बे में दो का भाग देंगे फोर्टी फाइव हो जाएगा, ठीक है। ये चीजें हो गई तो यहाँ से मध्यमान x निकल गया। बाद नेक्स्ट है गाइस आपका विद्यार्थियों की संख्या, ये चीजें दे रखा है, ठीक है। विद्यार्थियों की संख्या तीन ए छः सिक्स टेन फाइव, ठीक है। अब हमें क्या करना है, एफ एक्स निकालना है। यहाँ पे एफ और एक्स दे रखा है, इसका क्या कर देना है, मल्टीप्लाई कर देना है। पांच तिहाई की ये हो जाएगा आपका पंद्रह और ये हो जाएगा पंद्रह में ए का करोगे तो पंद्रह ए हो जाएगा। इसके बाद पच्चीस का छः में करोगे तो ये हो जाएगा आपका छः पंचे तीस और छः दुना के बारह तीन पंद्रह। अब इसके बाद हो गया तीन सौ पचास। तो गाइस यहाँ पे ये जो पंद्रह नहीं रहेगा, ठीक है, पाँच रहेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो क्या है, पाँच है, तो हम यहाँ पे मिस्टेक हो गया है, तो ये आपका मल्टीप्लाई थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा। तो यहाँ से पाँच पच्चीस के पच्चीस के हो जाएगा आपका पाँच और ये हो जाएगा पाँच चौके बीस, बीस दो बाईस, ये हो जाएगा आपका दो सौ पच्चीस, ठीक है। तो दो सौ पच्चीस आपका ये चीजें आ गई। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से इसको बारंबारता है, ठीक है, एफ की वैल्यू को क्या कहते हैं हम, ये कहते हैं सिग्मा एफ। सिग्मा एफ को क्या करना, ऐड करना है, ठीक है। सबसे पहले आपको ए को ऐड नहीं करना, इसको छोड़ना है अभी। ऐड किसको किसको करना है, ये संख्या वाली को। ये दस और पाँच पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस तीन चौबीस, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका चौबीस और ए है तो ए प्लस में रहेगा आपका, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर भी आपको इसको छोड़ देना है और सभी को ऐड करना है। तो यहाँ पे देखो ऐड कर लो आप, ये पाँच हो गया और ये वाला पाँच मिलकर दस, दस के शून्य हाथ में लगा एक। इसके बाद अब यहाँ पे है दो, तो दो पाँच सात, सात पाँच बारह और बारह एक तेरह, तेरह एक हासिल का चौदह, चौदह के चार हाथ में लगा एक। इसके बाद है यहाँ पे दो और यहाँ पे तीन, पाँच एक छः, ठीक है, छः एक सात। तो यहाँ पे आपका जो टोटल आ जाएगा ये सात सौ चालीस, ठीक है, और प्लस इसको जोड़ देंगे पंद्रह ए, ये हो गया, ठीक है। ये आपकी जो वैल्यू निकली है वो निकली है सिग्मा एफ एक्स की। तो यहां से हमें क्या करना है, समांतर माध्य का जो फार्मूला होता है वो होता है आपका,
माध्य।
इसका फार्मूला आपका होता है, इसको दिखाते एक्स बार से, ठीक है। तो ये होता है आपका sigma F X upon sigma F, ठीक है। एफ एक्स की वैल्यू कितना दे रखा है यहाँ पे, एफ एक्स की वैल्यू ये दे रखा है, सिग्मा एफ एक्स की वैल्यू दे रखा है सात सौ चालीस प्लस पंद्रह ए, ठीक है। तो यहाँ पे रख देना है। और सिग्मा एफ की वैल्यू क्या दे रखा है, चौबीस प्लस ए, ठीक है, ये चीजें दे रखा है हमारे पास। अब यहाँ पे इन सभी की वैल्यू को क्या कर देना, उठा कर रख देना। सिंपली हम रख देते हैं यहाँ पे सिग्मा एफ एक्स की वैल्यू कितना है, ये चीजें हैं सात सौ चालीस अपान सिग्मा एफ की वैल्यू चौबीस प्लस ए प्लस ए और इसकी वैल्यू प्लस पंद्रह ए, ठीक है। samantar Madhya एक्स की भी वैल्यू दे रखा है, कितना दे रखा है पच्चीस, ठीक है। तो इसे हम क्या कर देंगे, यहाँ पे रख देंगे बराबर इसकी जगह पे पच्चीस, ये हो गया आपका बराबर, ठीक है। अब इसे सॉल्व करना है, पच्चीस का मल्टीप्लाई इधर कर, इसका जब इसमें आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये आएगा छह सौ, ठीक है, कितना आएगा छह सौ। फिर पच्चीस का ए में करोगे तो प्लस पच, प्लस पच्चीस ए, ठीक है, बराबर आपका ये आ जाएगा सात सौ चालीस प्लस पंद्रह ए, ये हो गया। आप देखो छह सौ और यहाँ पे सात सौ, ठीक है, इस ये प्लस में है, इस पर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, ये प्लस में है, इस पर आएगा तो माइनस में है हो जाएगा। या तो आपको क्या करना है, पच्चीस ए है, ठीक है, आपको यहीं पे रखना है पच्चीस ए और इसको क्या करना है, इस पर लाना है, ये प्लस में इस पर आएगा तो माइनस में, माइनस पंद्रह ए बराबर आपका यहाँ पे क्या है सात सौ चालीस और ये प्लस में इस पर जाएगा तो माइनस छह सौ, ठीक है। अब देखो पच्चीस में से पंद्रह गया दस, ए बचा आपका, और यहाँ पे सात सौ, सात सौ चालीस में से छह सौ जाएगा तो आपका बचेगा एक सौ चालीस, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना आपको, ये मल्टीप्लाई में है, ठीक है, दस इस पर जाएगा तो भाग में चला जाएगा, तो आपका ए बराबर हो जाएगा एक सौ चालीस बटे के दस, ठीक है, इससे ये कट जाएगा, आपका ए बराबर जो आ जाएगा आंसर वो आ जाएगा आपका चौदह, ठीक है, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसी तरह से आपको क्या करना है, जब भी ए का मान इस तरह से ए का मान दे, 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 दे ज्ञात करने के लिए एक्स का मान देता है, ठीक है, इसी तरह से आपको कोई भी क्वेश्चन आए इसी तरह से सॉल्व करना है। हंड्रेड वन परसेंट अगर ये क्वेश्चन आप बिल्कुल करेक्ट कर लेते हो तो पांच नंबर पक्का आ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट और काफी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, ये hundred one percent board exam में आ रहा है और आपका पांच नंबर बिल्कुल बोर्ड एग्जाम में पक्का हो गया, ठीक है। ये क्वेश्चन हर साल आता है, बिल्कुल एक सेकंड में आपको क्वेश्चन को समझा दूंगा और आपके बोर्ड एग्जाम में पांच नंबर बिल्कुल पक्का करा दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले ये क्वेश्चन देगा कि बारंबारता बंटन का बहुलक ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो आपको बहुलक किस तरह से ज्ञात करना है, बारंबारता बंटन का बहुलक ज्ञात कीजिए, ऐसा क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा, ठीक है। तो इस तरह का बहुलक ज्ञात करने के लिए आ जाए तो इसमें आपको सबसे पहले ये सारणी दे देगा, ठीक है। इस सारणी से ही आपको हल करना है, इसकी आसानी के लिए हमने इस सारणी को कुछ इस तरह से बना दिया, ठीक है। वर्ग अंतराल वही है, बारंबारता वही है, तो इस तरह से हमने लिख दिया, आपको इसी तरह से लिखना है। और इसमें देखना है कि सबसे ज्यादा सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, तो इसमें सबसे बड़ी संख्या आपको नौ मिल रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे सर्वाधिक बारंबारता कितना मिल गया, नौ, ठीक है। इसमें सर्वाधिक बारंबारता कितना मिल गया, नौ। तो यहाँ पे आपको लिखना है सर्वाधिक बारंबारता, कितना मिल गया आपको नौ। तो ये जो मिलता है ना, ये जो नौ मिलता है, ये मिलता है एफ वन की वैल्यू। किसकी वैल्यू मिलता है? एफ वन की, ठीक है। एफ वन बराबर कितना आ गया आपका नौ। और इसके बाद इसके जस्ट ऊपर, इसके जस्ट ऊपर जो होता है वो एफ जीरो की वैल्यू होता है, ठीक है, एफ जीरो की वैल्यू होता है, ठीक है। जैसे ही आपका ये सर्वाधिक बारंबारता पता चलता है, ठीक इसके ऊपर, ठीक इसके ऊपर आपको एफ जीरो की वैल्यू मिलती है और ठीक इसके नीचे आपको एफ टू की वैल्यू मिलती है। किसकी? एफ टू की वैल्यू मिलती है, ठीक है। यहां से आप समझ गए हमें क्या क्या निकालना था, F zero, F one, F two, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले आपको क्या देना है कि सर्वाधिक बारंबारता किसकी, यानी जो संख्या सबसे बड़ी है। तो हमने देखा इसमें कि नौ संख्या जो सबसे बड़ी थी, तो हमने इसे क्या माना, एफ वन है, ठीक है। जो सबसे बड़ी संख्या होगी एफ वन बारंबारता है, तो ये एफ वन बराबर नौ और ठीक इसके पहले की संख्या, ठीक नौ के पहले की संख्या को एफ जीरो मानते हैं। एफ जीरो की वैल्यू कितना है, सात है। और ठीक इस नौ के बाद की संख्या एफ टू होती है, इसकी वैल्यू चार है, ठीक है। ये चीजें आप समझ गए। तो यहाँ पे हमें क्या क्या मिल गया, इस सभी की वैल्यू मिल गया, ठीक है। अब देखो नौ जो है, नौ किसमें आ रहा है, ये वर्ग अंतराल पचपन और सत्तर के बीच आ रहा है, पचपन और सत्तर के बीच में नौ आ रहा है, ठीक है। तो इसका जो वर्ग अंतराल है पचपन से सत्तर है। तो देखो यहां से हमें कई चीजें मिल जाएगी, ठीक है। बहुलक वर्ग इससे निकल गया, इससे क्या निकल गया, बहुलक का वर्ग। इस जो सबसे अधिक बारंबारता नौ है, इसके बहुलक का वर्ग क्या है, पचपन से सत्तर। तो इसको हम लिखेंगे बहुलक वर्ग, ठीक है। बिल्कुल आप समझ जाओगे बिल्कुल आसानी से। ये आपका लिखा जाएगा बहुलक वर्ग। बहुलक वर्ग किसमें स्थित है, नौ, ये पचपन से सत्तर के बीच में, ये चीजें मिल गया, ठीक है। तो ये जो पचपन है ये इसका लोअर लिमिट है, यानी निम्न सीमा है, ये उच्च सीमा है और ये कौन सी सीमा है, निम्न सीमा। और निम्न सीमा को देख सकते हो, बहुलक वर्ग की निम्न सीमा को एल से दिखाते हैं, बहुलक वर्ग की निम्न सीमा को एल से दिखाते हैं। तो यहाँ एल बराबर आपका क्या मिल गया, पचपन, ठीक है। अब पचपन के बाद अब हमें इसका क्या निकालना पड़ेगा, एच, ठीक है। एच क्या है, वर्ग अंतराल की लंबाई है। एच क्या है, एच जो है आपका वर्ग अंतराल की लंबाई है। तो एच कैसे निकलेगा आपको, एच निकालने के लिए हम क्या करेंगे कि इसे मतलब कि जो हायर लिमिट है उसमें से लोअर लिमिट को घटा देंगे, यानी कि जो उच्च सीमा है उसमें से निम्न सीमा को घटा देंगे। तो यहाँ से सत्तर माइनस पचपन घटाएंगे तो एच की वैल्यू निकल जाएगी, ठीक है। सत्तर में से आप पचपन को घटाओगे तो आपका बचेगा यहाँ पे पंद्रह, ठीक है। तो यहाँ पे हमें पंद्रह लिख देना एच की वैल्यू। अब देखो इसका जो फार्मूला होता है बहुलक ज्ञात करने का, वो क्या होता है, वो फार्मूला होता है बहुलक इक्वल, आपको लिखना है बहुलक बराबर एल, तो ये एल प्लस यहाँ पे इसके बाद आपका हो जाएगा F one minus F zero, ठीक है, F one minus F zero अपान, ठीक है, इसकी बट्टे में अपान है तो ये हो जाएगा two F one, F one minus, इसके बाद आपका हो जाएगा F zero, F zero minus F two, ठीक है। ये चीजें करने के बाद आपको यहाँ पे मल्टीप्लाई लगाना है और मल्टीप्लाई में आपको एच लिख देना है। ये इसका फार्मूला होता है, ठीक है, ये बहुलक का फार्मूला है L plus F one minus F zero, फिर अपान में two F one minus F zero minus F two into H. अब इन सभी का वैल्यू हमें पता है, ठीक है, हम सभी की वैल्यू निकाल ली है। यहाँ पे एफ जीरो की वैल्यू सात है, एफ वन की वैल्यू नौ है, एफ टू की वैल्यू चार है और यहाँ पे एल की वैल्यू पचपन है और एच की वैल्यू पंद्रह है, ठीक है। सभी को हम रख देंगे बहुलक बराबर, बहुलक बराबर एल की वैल्यू कितना है पचपन, तो पचपन रख दिया हमने, ठीक है। इस एल की वैल्यू यहाँ पे हम पचपन निकाले हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पे एफ वन और माइनस एफ जीरो की वैल्यू है, एफ वन की वैल्यू कितना नौ, एफ जीरो की वैल्यू सात है, तो यहाँ से एफ वन की वैल्यू नौ है तो नौ रख देंगे और एफ जीरो की वैल्यू सात है तो सात रख देंगे। अपान में यहाँ पे टू है, ठीक है, टू लिख देंगे और एफ वन की वैल्यू कितना है नौ है, नौ रख देंगे, फिर माइनस है तो माइनस लगा देंगे। इसके बाद एफ जीरो की वैल्यू कितना है यहाँ पे हमने सात रखा है तो यहाँ पे रख देंगे सात, फिर माइनस एफ टू की वैल्यू कितना है, एफ टू की वैल्यू चार है, ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या रख देंगे चार, और गुणित एच की वैल्यू क्या निकाले हमने, एच की वैल्यू पंद्रह निकाला तो यहाँ पे पंद्रह रख देना है, ठीक है। रखने के बाद अब इसे सॉल्व कर देना है। सॉल्व करने के बाद यहाँ पे पचपन आप लिख दोगे और नौ में से सात गया आपका दो बचा प्लस दो, ठीक है, दो में मल्टीप्लाई कर सकते हो पंद्रह का, तो ये हो जाएगा आपका तीस। अब इसको जोड़ना, ठीक है, नौ दूना के अट्ठारह माइनस इस इन दोनों को आप जोड़ सकते हो, ठीक है, सात चार ग्यारह माइनस माइनस एट हो जाएंगे, सात चार ग्यारह हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा आपका। इसके बाद आपको सॉल्व क्या करना है, पचपन को इसमें ऐड कर देना, ठीक है, या तो आप क्या कर सकते हो पचपन का इस तरह से मल्टीप्लाई भी कर सकते हो दोनों में इस तरह से, तो यहाँ पे आपको कर लेना है। सबसे पहले तो आप इसको घटा दो, ये हो जाएगा पचपन प्लस तीस बटे के अट्ठारह में से ग्यारह गया, ठीक है, तो आपका इस यहाँ पे सात बचेगा, सात हो गया। आप यहाँ पे सिंपली ऐसे कर देना, इसमें से आपको क्या करना है इसका भाग दे देना, ठीक है, ये आपका भाग दोगे तो यहाँ पे पचपन है, ये है, आप सात चौके अट्ठाईस, ठीक है, सात चौके अट्ठाईस और दो बचा, फिर सात के संख्या, तो आपको इतने ही दशमलव तक क्या करना है इसको ऐड करना है, ठीक है। पचपन में चार आप ऐड करोगे तो आपका हो जाएगा उनसठ पॉइंट टू।
ठीक है, यही आपका क्या हो जाएगा, यही आपका बहुलक ही ज्ञात हो जाएगा, ठीक है। तो गाइस सिंपली आपको इस तरह से बोर्ड एग्जाम में सॉल्व करेगा, ठीक है। इस तरह ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। आपको इसी तरह से पचपन को ये सब चीजें सॉल्व कर लेना, ठीक है। सॉल्व करने के बाद यहाँ पे आपको ये सात से तीस को हमने काट दिया तो फोर पॉइंट टू आया, फोर पॉइंट टू को पचपन में जोड़ दिया, यहाँ पे उनसठ पॉइंट टू आ गया, यही आपका क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है। तो इस आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलूंगा एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।